हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम पांच इंपॉर्टेंट Vocab और एक वेरी इंपॉर्टेंट idiom के बारे में डिस्कस करेंगे। पहला वर्ड है कंसेंसस, मीनिंग जनरल एग्रीमेंट, सहमति या सर्वसम्मति। जब किसी मैटर पर सारे लोग सहमत हो जाते हैं तो उसको हम बोलेंगे कंसेंसस। जैसे कि आप इस फोटो में देख पा रहे हैं, सारे लोग कुछ वोटिंग जैसा प्रोसेस कर रहे हैं और सभी के हाथ खड़े हैं, सभी उस पर सहमत दिखाई देते हैं। इसके सिनोनिम्स हैं agreement, concurrence, accord. Antonyms disagreement, discord, dissent. Example, the coalition government has to work in consensus. गठबंधन की सरकार होती है, उसको सहमति या सर्वसम्मति से काम करना पड़ता है, सबको मिलजुल के साथ लेके काम करना पड़ता है। He was the first to break the consensus and criticise the proposal. वह पहला इंसान था जिसने इस सर्वसम्मति को तोड़ा और प्रपोजल को क्रिटिसाइज किया। He was the first to break the consensus and criticize the proposal. Next word is paltry. ये नाउन है एक और मीनिंग है स्मॉल और मीगर, यानी नगण्य, बहुत कम या तुच्छ, ना के बराबर। Synonyms paucity, insufficiency, insignificant, trivial. Antonyms abundance, enough, valuable, magnificent. जैसे आप फोटो में देख रहे हैं, एक घोड़ा है और उसको बिल्कुल meagre small amount of food दिया गया है, जिससे उसकी हालत बिल्कुल ख़राब है, हड्डियां दिख रही हैं उसकी। एग्जाम्पल देखते हैं। Although I paid a great deal for the meal, I only received a paltry amount of food on my plate. यद्यपि मैंने अच्छा खासा पैसा दिया खाने के लिए, इसमें एक idiom है ए ग्रेट डील, इसको हम इस वीडियो के लास्ट में डिस्कस करेंगे। यद्यपि मैंने खाने के लिए अच्छा खासा पैसा दिया, अच्छा खासा भुगतान किया, I only received a paltry amount of food on my plate, लेकिन मुझे मेरे प्लेट में ना के बराबर खाना मिला, बिल्कुल थोड़ा सा। I don't want to accept this paltry amount of money, मुझे ये ना के बराबर पैसा नहीं चाहिए, मैं इसको एक्सेप्ट नहीं करना चाहता।
Next word is altruistic. Someone who shows an unselfish concern for the welfare of others, यानी कि परोपकारी, जो दूसरों का भला करे, निस्वार्थ होकर बिना अपना सोचे दूसरों की सेवा में लगा रहे, उसको हम बोलते हैं altruistic. Synonyms patron, philanthropist. Antonyms opponent, antagonist. Example देखते हैं। His altruistic habits worry his friends and relatives. उसकी जो दूसरों का भला करने की आदतें हैं उससे उसके दोस्त और रिश्तेदार परेशान होते हैं, चिंतित हो जाते हैं कि वो हमेशा दूसरों की सेवा में ही लगा रहता है, खुद पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं देता। She is an altruistic social worker. वो एक परोपकारी समाज सेविका है। Animals can have more altruistic behaviour than humans. बिल्कुल सही बात है। कई बार हम देखते हैं कि इंसानों से ज़्यादा अच्छा बिहेवियर, ह्यूमन बिहेवियर या परोपकारी बिहेवियर जानवर दिखा देते हैं। कई बार हम देखते हैं ऐसा। नेक्स्ट वर्ड इज ओवरवीनिंग। ये एक एडजेक्टिव है और इसका मीनिंग है एरोगेंट, यानी कि घमंडी, अभिमानी, जो अपनी अकड़ में रहता है, उसको हम बोलेंगे ओवरवीनिंग। सिनोनिम्स हैं cavalier, haughty, proud, egotistical. Antonyms modest, unassuming, polite. Example है ever since he won the contest he has been overweening and acting as though he is the smartest. जब से उसने वो कॉन्टेस्ट जीता है तब से वो अपनी अलग ही अकड़ में है, घमंड में है और ऐसे बिहेव कर रहा है, ऐसे एक्टिंग कर रहा है जैसे कि वो सबसे स्मार्ट है। Your modesty is a cover for your overweening conceit. जो तुम्हारी शालीनता है वो तुम्हारे अहंकार या घमंड का एक कवर है, उसको छुपाने का एक तरीका है। Your modesty is a cover for your overweening conceit. Next word is reproof. It's a noun and meaning is censure, यानी कि निंदा या फटकारना, किसी को क्रिटिसाइज करना, किसी को ब्लेम करना। सिनोनिम्स हैं blame, criticism, condemnation, rebuke. Antonyms agreement, approval, praise. Example, she received a mid mild है, सॉरी, she received a mild reproof from the teacher. उसे अपने टीचर से एक हल्की सी फटकार मिली।
He greeted me with a look of cold reproof. उसने मेरा ग्रीट तो किया, मेरा अभिवादन किया, लेकिन एक निंदा भरे या घृणा भरी दृष्टि के साथ। यानी उसके फेस पे साफ दिख रहा था कि वो मुझे देखकर खुश नहीं है या मेरे प्रति उसके मन में घृणा है, निंदा है। तो उस लुक के साथ उसने मुझे ग्रीट किया। अब हम देखते हैं आज की idiom ऑफ द डे, जो एक सेंटेंस में हमने डिस्कस की थी। ए ग्रेट डील, इसका मीनिंग है a large amount of something, यानी किसी चीज़ की बहुत ज़्यादा मात्रा हो, ए लार्ज क्वांटिटी और अमाउंट और नंबर, तो हम बोलेंगे ए ग्रेट डील। एग्जाम्पल देखते हैं। I have a great deal of respect for my supervisor because she is very honest and supportive. मैं अपनी सुपरवाइज़र की बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट करता हूँ क्योंकि वो बहुत ही ऑनेस्ट और सपोर्टिव है। Let's go home, we have got a great deal of packing to do for our trip. चलो घर चलते हैं, अभी हमें ट्रिप के लिए बहुत सारी पैकिंग करनी है। We have got a great deal of packing, बहुत ज़्यादा पैकिंग करनी है, बहुत बहुत सारा काम है अभी पैकिंग करने के लिए। This winter we had a great deal of snow, so I am glad spring is finally here. इस सर्दी में, इस बार जो सर्दी आई उसमें बहुत ज़्यादा बर्फ़ गिरी। We had a great deal of snow, so I am glad spring is finally here. तो मैं खुश हूँ कि फाइनली स्प्रिंग आ गई है और अब इतनी स्नो से हमें पीछा छूट जाएगा। सो फ्रेंड्स, ये थे फाइव वर्ड्स और वन idiom. आई होप आपको क्लियर हो गए होंगे। अगर कोई डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। और एज़ यूजुअल आपको पांचों वर्ड्स पर और इस idiom पर एक सेंटेंस बना के कमेंट बॉक्स में मुझे दिखाना है। Thank you friends.